दोस्तों सबसे पहले आप सबको बहुत बहुत welcome है आपके अपने ही चैनल target win fantasy पर। तो दोस्तों बहुत आ, कुछ दिनों से हमने कुछ भी वीडियोस टीम्स नहीं दे पाया क्योंकि कुछ प्रॉब्लम की वजह से यहाँ पर आ, हमने रेगुलरिटी मेंटेन नहीं कर पाए, तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ आप सबके पास। तो चलिए यहाँ पर एक नया टी टेन लीग शुरू होने जा रहा है आज से, तो उसके यहाँ पर पहला मैच से ही हमने पूरी तरह से कवर करने वाले हैं आपको। इस लीग का पहला जो मैच होगा Trinidad T ten league का जो पहला मैच खेला जाने वाला है ब्लू डेविल्स और स्टील फन प्लेयर्स, ये दो टीम्स के बीच में, बीएलडी और एसपी के अगर शॉर्ट फॉर्म में बताए तो, तो पहला मैच होगी ये दो टीम्स के बीच। तो उसी के पूरी जानकारी यहाँ पर आपके सामने लेकर आया हूँ। तो ए टू जेड नॉलेज आपको यहाँ पर मिलने वाले है, हर एक प्लेयर के बारे में स्टैट्स आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को एंड तक पूरा देखिए ताकि एक एक पॉइंट जो हम आपको यहाँ पर समझाने वाले हैं आपको बहुत अच्छी तरह से समझ आ जाए और आप एक अच्छी टीम बना सके। सबसे पहले दोस्तों फाइनल टीम्स के लिए telegram channel ज्वाइन कर लेना, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी। और ये मैच देखिए दो मैच होगा आज, पहला ये मैच और दूसरे एक और मैच होगा। तो पहला मैच कब होगी? रात को साढ़े नौ बजे, सेम वेन्यू जहां पर लीग का सारे मैचेस खेला जाएगा, ब्रायन लारा स्टेडियम त्रिनिदाद पे, जहां पर बिल्कुल बैलेंस्ड और न्यू और फ्रेश विकेट आपको देखने को मिलेगी। लेकिन जितना हमने पिछले दो सीजन्स कवर करके देखे कि यहाँ पर रन्स बहुत ज़्यादा बनते हैं, दस ओवर से खेला होता है और यहाँ पर एक सौ एक मतलब दस ओवर में अगर एक सौ एक रन बनते हैं तो यहाँ पर बहुत अच्छी बैटिंग विकेट आपको देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आज के मैच prediction की बात करें, B L D fifty percent winning chances, S P के फिफ्टी परसेंट विनिंग चांसेस, क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है कि पहला मैच होगा ये टूर्नामेंट का, तो देखते हैं पहला मैच पर किसी भी टीम को हमने ज़्यादा स्टेज में नहीं रख सकते हैं, तो इसलिए पहला कुछ मैचेस देख के उसके बाद डिसाइड करना है कि कौन सी टीम यहाँ पर ज़्यादा एडवांटेज में है। तो अब बात करें यहाँ पर बीएलडी की प्रोबेबल playing xi, साथ में एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर और player stats one by one करके आपको बताएंगे। तो सबसे पहले बीएलडी की तरफ से ओपनिंग करेंगे कौन? डेरन डेविस बाएं हाथ के बल्लेबाज और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग भी करते हैं आद्रियन एस अली के साथ। ये भी देखिए विकेट कीपर दाएं हाथ के बल्लेबाज है। तो डेविस ने लास्ट जो तीन मैच खेली टी टेन में, एक विकेट निकाले एक मैच पे, और तीन मैच पे जब बैटिंग करी थी वहाँ पर एक तैंतीस आठ इक्यावन, मतलब दोनों यहाँ पर अच्छी इनिंग्स खेली। तो ये प्लेयर बहुत अच्छी फॉर्म में है, तो आप इसको नोट कर सकते हो कि ये आपके लिए आपके टीम पर होना चाहिए आ, क्योंकि इनकी रिसेंट फॉर्म बहुत बढ़िया है। और विकेट कीपरिंग ऑप्शन की बात करें तो आद्रियन एस अली आपके लिए बहुत बड़ी चॉइस, क्योंकि दो हज़ार तेईस में दो मैच खेले और दोनों मैच में देखिए फिफ्टी प्लस सेवेंटी और फिफ्टी थ्री, तो आप नो डाउट इनको ले लीजिए आपकी टीम के अंदर, चाहे तो आप वाइस कैप्टन भी बना सकते हो, लेकिन मेरे हिसाब से आप टी टेन के जो मैचेस होते हैं वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा ऑलराउंडर्स को प्रेफर करें तो अच्छा रहेगा। डैनियल विलियम्स बाएं हाथ के बल्लेबाज नंबर तीन पर खेलेंगे, जीरो चौवालीस तेरह नौ इकतालीस, एवरेज टाइप के प्लिक पिक आपके लिए ये बन जाएगा। चार नंबर पर देखिए टेसवन कैस्ट्रो, अच्छी खासा ऑलराउंडर आपको देखने को मिलेगी और कप्तानी के लिए भी बहुत अच्छे ऑप्शंस, लास्ट दिन भी बहुत अच्छे परफॉर्मेंस की थी। यहाँ पर लास्ट जो दो मैच खेले वहाँ पर एक विकेट तीन विकेट उनतालीस रन पाँच रन बनाया है। तो टेसवन कैस्ट्रो एक ठीक ठाक चॉइस आपके लिए रहेगा। इवाट निकलसन की बात करें रात के बल्लेबाज उतना कुछ खास इंपैक्ट नहीं रख पाई।
दोनों मैच खेले, वहाँ पर एक पे डाक और एक पे आठ रन बनाया है। राकेश सिचरन दाएं हाथ के बल्लेबाज, लेफ्ट ऑर्थोडॉक्स बॉलर है, विकेट्स नहीं निकाले, दो रन बनाए बैटिंग करके। रयाद अमृत की बात करें दोस्तों, लास्ट जो मैचेस खेले हैं तीन मैच, वहाँ पर पाँच विकेट है इनकी टोटल, चार एक जीरो। और बैटिंग की बात करें दोस्तों, एक मैच पे अट्ठासी रन आए थे और दूसरे मैच पे एक रन। तो काफ़ी हार्ड हिटिंग बल्लेबाज ये भी है, मतलब ऑलराउंडर आप कह सकते हो, लेकिन मेंशन किया हुआ है कहाँ पे, बॉलिंग सेक्शन पे, तो थोड़ा सा देख लेना। सनन गैब्रियल दाएं हाथ के तेज गेंदबाज है, वेस्ट इंडीज के लिए बहुत सारे टेस्ट मैचेस खेले हैं, ओडीआई खेले हैं। तो लास्ट पांच जो मैच खेले वहाँ पर दो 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 एक दो, टोटल यहाँ पर नौ विकेट निकाले। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑप्शन आपके लिए सनन गैब्रियल भी रहेगा। स्टीफन सोलोमन दाएं हाथ के मीडियम पेसर है, दो एक विकेट, दोनों मैच पर तीन विकेट निकाले। Christopher Ramsaran left arm chinaman bowler है इस टीम का, तो पूरे दो ओवर ये भी डाल सकते हैं सैरन गैब्रियल और स्टीफन सोलोमन के साथ। चार मैच पर इन्होंने निकाले चार विकेट, थोड़ा सा इनकॉन्सिस्टेंट रहा है, वन बाई वन करके विकेट निकाले। सैमुअल रूपनारिन डायत के ऑफ ब्रेक बॉलर है, जीरो तीन एक एक जीरो विकेट, पिछले चार में से तीन मैच पर अच्छे करके आ रहा है ये प्लेयर, तो आप इनको भी ट्राई कर सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों बीएलडी की तरफ से कौन से प्लेयर सबसे बढ़िया और खास चॉइस आपके लिए इस मैच पर रहने वाला है, मतलब कौन से प्लेयर्स को आप आपकी टीम के अंदर मास्ट पिक कर सकते हो। Darren Davis, Adrian S Ali, Williams को थोड़ा सा देख लेना, Teson Castro must pick, must pick यहाँ पर विलियम्स जो है इनको आप ग्रैंड लीग के लिए भी ट्राई कर सकते हो, अच्छे खासे ग्रैंड लीग भी आपको मिलेगी यहाँ पे। और आप चलते हैं नीचे की तरफ, रायद अमृत, सनन गैब्रियल और उसी के साथ स्टीफन सोलोमन या फिर क्रिस्टोफर रामसरन, दोनों में से किसी एक। तो ये कुछ प्लेयर्स है जो आपको नोट करके रखना है, आपके टीम पर मास्ट पिक होना चाहिए। इसी मैच पे फैंटेसी टीम की बात कर रहा हूँ। और यहाँ पर स्टील पन प्लेयर्स की बात करें तो एसपी के जायद गुली ओपनिंग करेंगे दिनेश रामदीन के साथ। जायद गुली की बात करें, बाएं हाथ के बल्लेबाज और दाएं हाथ के ऑफ ब्रेक बॉलिंग भी करते हैं। लास्ट तीन मैच जब खेले तो वहाँ पर तीन मैच पर दो विकेट है और बैटिंग में देखिए छियालीस, बीस और नौ रन, तो ठीक ठाक चल रहा है इनकी फॉर्म, क्योंकि देखिए बैटिंग से ना हो पाए तो बॉलिंग से आपको जरूर कंट्रीब्यूट करके देंगे। इस टाइप के प्लेयर है ये जायद गुली, बहुत दिनों से खेल रहा है इसी टी टेन लीग के अंदर, एक्सपीरियंस भी बहुत है इनके पास, तो इसलिए आप चाहो तो यहाँ पर गोली के साथ मास्ट भी जा सकते हो। ग्रैंड लीग के लिए तो आप कप्तान भी बना सकते हो, क्योंकि अगर तीस रन मार दे साथ में दो विकेट निकाले तो आप समझ सकते हो टी टेन में कैसा पॉइंट्स दे सकता है ये प्लेयर अकेला। दिनेश रामदीन दाएं हाथ के बल्लेबाज, wicket keeper obviously must pick ये भी रहेगा, लेकिन जिस तरह से इनकी फॉर्म है, कौन यहाँ से अद्रियन एस अली लास्ट दो मैचेस से फिफ्टी, तो आप कैसे यहाँ पर दिनेश रामदीन को इनके ऊपर चूज करें। लेकिन फिर भी दिनेश रामदीन एक बहुत बढ़िया जो है एक्सपीरियंस्ड प्लेयर है। लास्ट पांच इनिंग्स देखिए, एक सत्रह सत्ताईस नवासी छियालीस, तो दिनेश रामदीन भी ठीक ठाक चॉइस लग रहा है इस मैच के लिए। मारियो बेलकान दाएं हाथ के बल्लेबाज, सत्रह जीरो पंद्रह दो रन। उसके बाद टू डाउन आएंगे ईसाइया राजा, बाएं हाथ के बल्लेबाजी करते हैं, साथ में right arm leg break bowling कर लेते हैं। दोनों मैच पर तीन विकेट है और चार में से दो मैच पर थर्टी प्लस स्कोर, एक तो फिफ्टी है, नौ इक्यावन पैंतीस उन्नीस रन। तो राजा को आप ट्राई करिए आपकी टीम के अंदर। रिशाद हैरिस दाएं हाथ के बल्लेबाज, राइट आर्म मीडियम पेसर, तीन मैच पर सिर्फ एक विकेट निकाले, बैटिंग में अच्छा कुछ नहीं कर पाए। नंबर छः पर दोस्तों देखिए एलन लॉरेंट, दाएं के बल्लेबाज, राइट आर्म मीडियम पेसर है, एक मैच पर बॉलिंग करके विकेटलेस गए, तीन मैच में सात जीरो तेरह रन। और नंबर सात पर दोस्तों सीदल दियाज, दाएं हाथ के बल्लेबाज, राइट आर्म मीडियम पेसर है, दोनों मैच पर विकेटलेस। इमरान खान दाएं हाथ के बल्लेबाज, लेग ब्रेक बॉलिंग करता है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा। सीपीएल में बहुत अच्छे करते हैं, बहुत ज़्यादा बड़े बड़े प्लेयर्स के साथ खेलने का एक्सपीरियंस भी इनके पास रहेगा। एक एक चार दो विकेट, बैटिंग भी थोड़ा सा इन्होंने कर लेते हैं, लेकिन एक यहाँ पर डाउट की बात है, टी टेन है, यहाँ पर कभी भी किसी भी प्लेयर की बैटिंग ऑर्डर उतना ज़्यादा कॉन्सिस्टेंट नहीं रहते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर अगर आपको बताऊँ तो इस टीम की तरफ से जो ओपनर है ना जयद गुली और दिनेश रामदीन, तो रामदीन कभी कभी टू डाउन खेल लेते हैं, लेकिन तब ओपन कौन करते हैं, एक तो है आपके पास यहाँ पर इमरान खान, दूसरे यहाँ पर है कौन, देखिए ईसाइया राजा। तो इन दोनों में से कोई भी यहाँ पर ओपनिंग कर सकते हैं, तो ये भी थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा। जब फाइनल लाइनअप आ जाएगा उसके बाद जब यहाँ पर प्लेइंग एक्सरसाइज दिया जाएगा तो वहाँ पर भी थोड़ा सा देख लेना, लेकिन फिर भी प्लेइंग एक्सरसाइज जैसा रहेगा अगर वैसा भी नहीं आए तो वहाँ पर भी कोई डाउट की बात नहीं, क्योंकि टी टेन में ऐसा होते रहते हैं। एंडरसन फिलिप दो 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 एक चार विकेट, काफ़ी इंपॉर्टेंट फास्ट बॉलर रहेगा आपके लिए ये। कस्तूरी सिंह जीरो विकेट दो विकेट। तो फिलिप जो है इमरान खान, ये सारे प्लेयर्स को दो दो ओवर मिलेगा ही मिलेगा, आप सभी को पता है। डियन वेल्स राहत के पेसर है जीरो जीरो एक, तो इनकी ओवर कट हो सकता है क्योंकि कॉन्सिस्टेंसी के जो है यहाँ पर खास नहीं है, तो आप चाहो तो थोड़ा सा इनको ड्रॉप करके ग्रैंड लीग के अंदर ट्राई कर सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए एसपीके की तरफ से कौन सा प्लेयर फिलहाल इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, जायद गुली दिनेश रामदीन दोनों हो गए हैं, ईसाइया राजा है, तीनों मास्ट पिक। उसी के साथ इमरान खान की बात करें, मास्ट पिक एंडरसन फिलिप है, कस्तूरी सिंह को आप ट्राई कर सकते हो, एक स्पिनर आपके पास रह जाएगा इमरान खान के साथ। तो अब यहाँ पर देखते हैं स्मॉल लीग के लिए best options captaincy vice captaincy के लिए। टेसन कैस्ट्रो, रिशद हैरिस, दिनेश रामदीन, रयाद इमरीत, चारों सेफेस्ट चॉइस है दोस्त। ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि इनके साथ ही आप जाइए, पहला मैच है, आप किसी को भी ग्रैंड लीग के अंदर ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में भी कुछ कुछ करके चेंजेस कर सकते हो, लेकिन हमने ये आपको बताना चाहूँगा कि स्मॉल लीग के लिए इन्वेस्ट थोड़ा सा कम रखिए। और ग्रैंड लीग चॉइस में देखिए इमरान खान, जायद गुली, सैनन गैब्रियल, आद्रियन एसाली, चारों बेस्ट पिक ग्रैंड लीग के लिए। तो फिलहाल ये रहेगा आपके लिए स्टैट्स एनालिसिस की बात। हम लोग अभी चलेंगे डेमो टीम बनाने DREAM11 की तरफ, वहाँ पर टीम बनाकर आपको दिखाएंगे कि इस तरह से आपको टीम बनाना पड़ेगा इस मैच पे। तो फाइनल टीम के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। तो भाई लोग विकेट कीपरिंग सेक्शन पर यहाँ पर ए सजाद अली को हमने लूंगा, क्योंकि रिसेंट फॉर्म देखते हुए इनको छोड़ के रामदीन को लेने का कोई चांस नहीं है। लेकिन बहुत सारे लोगों ने ये गलती कर रहा है कि नाम देख के रामदीन को पिक कर रहा है। रामदियाल अगर खेले तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन रहेगा, लेकिन वो आपको बताऊंगा फाइनल लाइनअप आने के बाद। आप चाहो तो शहजाद अली के साथ रामदीन को ट्राई कर सकते हो। तो यहाँ पर हमने ऐसा ही करेंगे कि रामदीन को साथ में शहजाद अली पिक करेंगे। बैटिंग में जायद गुली रहेगा, उसी के साथ ईसाइया राजा रहने वाले हैं। और बाकी बात करते हैं यहाँ पर डी डेविस, इनको हमने पिक करेंगे, ये तीनों बैटर्स रहेगा। चलते हैं ऑलराउंडर सेक्शन की तरफ, जो सबसे बड़ी सेक्शन होते हैं टी टेन लीग के लिए। यहाँ पर कैस्ट्रो और हैरिस दोनों रहेगा। निकलसन को ट्राई कर सकते हो, लेकिन इनकी सिलेक्शन देख के तो लग रहा है इनको लेना पड़ेगा। नाइन्टी परसेंट से ऊपर इनका सिलेक्शन हो जाएगा मैच शुरू होते होते, लेकिन फिर भी आपको कह रहा हूँ कि सिलेक्शन बेसिस से ज़्यादा आपको स्टैट्स के ऊपर बेस करना पड़ेगा। तो तीनों प्लेयर्स हमारे टीम पर है। ऐसा नहीं कि निकलसन के रिकॉर्ड्स खराब है, ठीक ठाक एवरेज टाइप के परफॉर्मेंस दे रहे हैं, तो ऐसा हो सकता है कि इस मैच पर अच्छे परफॉर्मेंस करके जाए। बॉलिंग सेक्शन में रायद अमृत, गैब्रियल सनन, इमरान खान हो गया है, तो यहाँ पर हमने हमको एक प्लेयर्स को ड्रॉप करना पड़ेगा। ये निकलसन, इनको ड्रॉप करके सीधा सीधा एंडरसन फिलिप को हमने पिक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए कप्तान वाइस कप्तान जो सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन होते हैं इस मैच के लिए हमारा टीम का कप्तान बनेगा कौन, यहाँ पे रायद अमृत, और वाइस कप्तान बनाना पड़ेगा हमको यहाँ पे। देखिए एक तो है रमदीन सेफेस्ट चॉइस, कैस्ट्रो है सेफेस्ट चॉइस, बाकी देखिए आप किसी के साथ भी जा सकते हैं, वो आपके ऊपर रहेगा। हमने यहाँ पर वाइस कप्तान बनाना चाहेंगे रामदीन को, लेकिन दोस्तों अगर रामदीन की बैटिंग ऑर्डर नंबर पाँच छः पे रहे ना, तो वहाँ पर थोड़ा सा दिक्कतें आ सकते हैं कि ऐसा हो सकता है कि पहले वाले जो बैटर्स होते हैं उन्होंने अच्छे खेल के मैच को वहीं पे ही ख़त्म करके चले जाए, तो ऐसा भी हो सकते हैं। तो देखिए ये टीम रहेगा प्रीव्यू आपके सामने, Dinesh Ramdin vice captain, Sehzad Ali, Davis, Zayed Guli, Isaiah Raja, Harris, Tyson Castro, Rayad Emrit, Shannon Gabriel, Anderson Phillip, Imran Khan. Captain Rayad Emrit batting bowling दोनों करेंगे, रामदीन वाइस कैप्टन। और दोस्तों ग्रैंड लीग के लिए इसी कॉम्बिनेशन के साथ आप हैरिस, गोली, कैस्ट्रो, सेजात और गैब्रियल, इन पांच प्लेयर्स को मास्ट पिक करें। और इमरान खान तो आपके पास एक और अच्छा तगड़े ऑप्शन है ही। तो फिलहाल ये रहेगा दोस्तों एक डेमो टीम। फाइनल टीम्स के लिए अभी के अभी टेलीग्राम ज्वाइन करें, और वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबाना ताकि आने वाले सारे वीडियो सब तक पहले मिल जाए। तो दोस्तों कुछ दिनों से हमने यहाँ पर इरेगुलर हो गए थे क्योंकि दोस्तों थोड़ा सा प्रॉब्लम थी, आईपीएल के बाद थोड़े बहुत प्रॉब्लम आ गए थे, इसलिए हमने रेगुलरली आपको वीडियो नहीं दे पाए, उसके लिए दिल से सॉरी चाहता हूँ आप सबके पास। तो दोस्तों थोड़ा सा सपोर्ट करिए, सपोर्ट करिए, साथ में दोस्तों चैनल पे जुड़े रहिए। Thank you so much.